आप में से कितने लोग घर पे paneer बनाते हैं? मुझे लगता है शायद बहुत सारे लोग हैं जो घर पे बनाते ही होंगे। तो क्या आप पानी से बनाते हैं? नहीं ना, तो पानी से, मैं तो पानी से ही बनाती हूँ। आप में से कौन-कौन क्या-क्या यूज़ करते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो paneer बनाने में दिक्कत आती है या फिर बहुत जल्दी बन जाता है, ये बताइएगा। मैं यहाँ पे आप देख सकते हैं इसी पानी से paneer बनाती हूँ और ज़्यादातर जो हलवाई भैया होते हैं ना, इसी पानी का इस्तेमाल करते हैं। आगे मैं बताऊँगी कि ये पानी किस चीज़ से तैयार हुआ है। तो हम क्या करते हैं, जैसे दूध उबालने के लिए चढ़ाते हैं उसी तरह उसी समय दूसरे साइड इस पानी को उबलने के लिए चढ़ा देंगे। चूँकि ये फ्रिज में रखा हुआ था तो ठंडा ठंडा पानी, यानी कि उस पानी को गर्म दूध में डालेंगे तो दोनों का टेम्परेचर मिल कर के ठंडा हो जाएगा, तो paneer आपका अच्छे से फटेगा नहीं, इस बात का ध्यान रखिएगा। और जैसे दूध में तेज़ उबाल आ जाए और पानी उधर रखा है आपने वो भी उबल गया है, तो हम यहाँ पे इसको हम डाल देंगे। आप देखेंगे कि डालते बराबर इतना जल्दी दूध से paneer और पानी अलग-अलग हो जाता है कि मतलब आपको बार-बार किसी चीज़ को डालने की ज़रूरत नहीं है और कोई मेहनत ज़्यादा नहीं लगता है। तो अगली बार से आप कोशिश करेंगे कि इसी पानी का हम इस्तेमाल करें और paneer को फाड़ लें। तो जैसा कि मैंने बताया कि जो हमारे हलवाई भैया होते हैं ना, वो भी इसी पानी का इस्तेमाल करते हैं। पहले बोला जाता था कि हलवाई के घर से जाओ paneer का पानी ले आओ, paneer निकालना है। तो यही पानी होता था जो कि paneer निकालने में काम आता है और यही पानी से मैंने paneer को निकाला है। तो जो दूध अलग हो गया है, यानी कि दूध से paneer अलग हो गया है और पानी अलग हो गया है। अब आप सोच नहीं सकते कि उस पानी से इतना बढ़िया paneer कैसे फट सकता है। तो उसका रखने का तरीका है, तो मैं आगे आपको तरीका बताऊंगी। तो ये सबसे पहले तो हम paneer को छान लें ताकि हम उसको बांध करके उसको सेपरेट कर सकें। तो यहाँ पे बांधने के बाद एक कपड़ा बांध लिया गया है एक बर्तन के ऊपर, अच्छे से बांध दीजिएगा ताकि हम बहुत अच्छे से इसे छान सकें। अब आप देख सकते हैं कितना बढ़िया paneer तैयार हुआ है। और जो पानी होगा उसको हम सेपरेट करके उसे भी स्टोर करेंगे, पर करने का थोड़ा सा तरीका जो होगा अलग होगा। अब आराम आराम से इसका पानी निकल जाने दीजिए। जैसे ही गर्म पानी नीचे निकल जाएगा तब हम इसके ऊपर थोड़ा सा ठंडा पानी डालेंगे, जिससे paneer का जो टेम्परेचर है ना डाउन हो जाए और paneer ना हार्ड ना बने।
तो नॉर्मल पानी जो हम पीने वाला इस्तेमाल करते हैं, उसको हम यहाँ पे थोड़ा देर के लिए डालेंगे और फटाफट उठा करके बाँध देंगे। यानी कि पोटली की तरह बना लीजिएगा और इसको हम दबा कर रख देंगे, जिससे कि paneer का शेप अच्छा दब करके बिल्कुल निकल ले। अब इस पानी को कैसे स्टोर करना है वो मैं आपको आगे बताती हूँ। तो हमारा जो तरीका है, नीचे मैं एक बड़ा प्लेट रखती हूँ, फिर छोटा प्लेट रखती हूँ और फिर से उसके ऊपर paneer और फिर उसके ऊपर एक और प्लेट। तो आप देखिए मैं इसी तरीके से रख करके अभी यहाँ पे इसको है कि जो गांठ है आप चाहें तो साइड में भी कर सकते हैं, तो फ़िलहाल तो बीच में अभी है। और इसके ऊपर एक छोटा एक प्लेट और रखूँगी, छोटा रख सकते हैं या बड़ा रख सकते हैं, इसलिए रखना है। और उसके ऊपर एक वज़न का कोई भी आप भरा हुआ डब्बा रख दीजिए या जो आपके पास हो, तो हमारे पास जो है अवेलेबल उसे मैं रख करके इसे साइड में बैलेंस बना कर रख दीजिए। और जो पानी, जो paneer का पानी है वो नीचे आ जाएगा और paneer में टच नहीं करेगा, तो आपका paneer जो है ना बहुत बढ़िया तैयार होगा। अभी इसको हम ज़्यादा देर नहीं रखना है, याद याद रखिएगा। अगर आपने रात भर कई लोग छोड़ देते हैं, वो paneer ना हार्ड हो जाता है और बिल्कुल सूखा सूखा हो जाता है। तो दो घंटा या ढाई घंटा ज़्यादा से ज़्यादा हमें रखना है और उसके बाद paneer को आप किसी भी डब्बे में स्टोर करके फ्रिज में रख दीजिए या फिर जो कुछ बनाना है, पराठा हो गया या फिर मोमोज़ हो गए, paneer की सब्ज़ी हो गई या फिर रोस्ट करके खाना हो, टिक्की बनाना हो, जो करना है आप इसको कर सकते हैं। तो एक यहाँ मैं आपको काट कर दिखा देती हूँ कितना बढ़िया सॉफ्ट सा paneer बना है। अगर सही में आपको लगा हो कि बहुत अच्छा वीडियो है ये, मतलब आपके काम का है, तो अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर कीजिएगा और इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट कीजिएगा। क्योंकि ये जो है ना मतलब बहुत ही सिंपल और आसान सा काम है। तो यहाँ पे अभी ये जो पानी ठंडा हो गया है तो इसको हम स्टोर कर देंगे, यानी कि जिस भी बर्तन में रखेंगे वो ढक्कन वाला बर्तन हो, ताकि फ्रिज में इसका स्मेल ना आए। और अभी भी इसको हम ना चार पाँच घंटे के लिए बाहर थोड़ा फर्मेंट होने के लिए छोड़ देंगे, क्योंकि दूध जब साथ में मिक्स हो गया तो ये पानी बिल्कुल मीठा मीठा हो जाता है। अब जैसे ही जब ये पाँच छः घंटा, कम से कम तो पाँच घंटा ज़रूर रखिएगा। फिर फर्मेंट जब हो जाएगा तो ढक्कन लगा करके फ्रिज में रख दीजिएगा। और अगर दो दिन, तीन दिन बाद इस तरीके से आप paneer तैयार करते हैं तो उसका इस्तेमाल कर लीजिए बार बार आपका पानी भी बदल जाएगा। ज़्यादा से ज़्यादा आप इसे छः से सात दिन तक इस्तेमाल कर सकते हैं, उससे ज़्यादा पुराना पानी इस्तेमाल मत कीजिएगा, क्योंकि मेरे हिसाब से वो सही नहीं है। तो ये देख सकते हैं paneer बहुत बढ़िया बन गया और इसको आप अपने बच्चों को चाहें तो रोज़ भी रोस्ट करके दे सकते हैं। आप खुद भी रोज़ रोस्ट करके खा सकते हैं। तो paneer तो वो सेहत के लिए बहुत ही अच्छा है। अगर आप रोज़ बनाना चाहें तो रोज़ के लिए भी बहुत बढ़िया है। जनरली दो दिन, चार दिन में बनाना चाहें तो वो और भी अच्छा है। किसी चीज़ का टेंशन नहीं है, पानी निकाला, दूसरे साइड पानी उबालने के लिए चढ़ा दिए और एक साइड दूध चढ़ा दिए, बना लिए। तो खाइए, बनाइए, एंजॉय कीजिए।